और हमारे सहयोगी राजेंद्र सिंह जदौन इस खबर पर हमारे साथ जुड़ रहे हैं। राजेंद्र, भोपाल इस बार राजनीति में कांग्रेस और भाजपा इन दोनों के लिए नाक का सवाल बन गया है। एक तरफ दिग्विजय सिंह कांग्रेस की तरफ से मैदान में उतर चुके हैं, लेकिन बीजेपी की तरफ से अपना नाम जो है वो तय नहीं हो पा रहा है।
बिल्कुल ऐश्वर्या, मैं आपको बता दूं कि जो है कल उमा भारती ने छतरपुर में अपने ट्वीट के जरिए और पत्रकारों के सवाल देते हुए ये कहा है कि जो है इन्हें कोई भी एक साधारण कार्यकर्ता भी भोपाल से दिग्विजय सिंह को हरा सकता है।
जी।
हालांकि उन्होंने इस बात में जिक्र किया है कि आलोक संजर भी एक ऐसे नेता हैं जो इन्हें हरा सकते हैं। इसके कई कवायद लगाए जा रहे हैं।
जी
ऐसा माना जा रहा है कि आलोक संजर को दोबारा भोपाल से टिकट दिया जा सकता है।
जी।
ऐश्वर्या।
राजेंद्र, इसमें एक ये बात भी सामने आती है कि जिस तरह से उमा भारती बेहद आसानी के साथ कह देती हैं कि दिग्विजय सिंह को हराना कठिन काम नहीं है, लेकिन उसके बाद भी बीजेपी तमाम नेताओं पर मंथन करती है और नाम नहीं सामने आ पाता है।
बिल्कुल ऐश्वर्या, इस कड़ी में काफी नाम सामने आए हैं, पर उमा भारती क्योंकि पहले ही मना कर चुकी थी कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगे, दिग्विजय नहीं लड़ेंगी।
जी जी।
उसके बाद शिवराज सिंह चौहान ने भी चुनाव लड़ने से मना कर दिया। उसके बाद जो है अभी वर्तमान महापौर आलोक शर्मा का नाम भी इसी कड़ी में आया।
जी
उसके बाद दोबारा आलोक संजर का नाम इस कड़ी में दोबारा आया है। ऐसे कई कवायद लगाए जा रहे हैं कि आज या कल में जो है टिकट डिक्लेयर किया जा सकता है भोपाल का।
जी। धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए राजेंद्र आपका। तो बहुत जल्द अब उम्मीद है, क्योंकि वक्त भी बेहद कम बचा है, तो भाजपा भोपाल से अपने कैंडिडेट का नाम डिक्लेयर कर सकती है। खांडवा की जमीन से मध्य प्रदेश के